Hello everyone, welcome to this video. आज के इस वीडियो में हम our Environment चैप्टर का लास्ट टॉपिक है I think Managing The Garbage We Produce को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मतलब क्या है इस टॉपिक का कि भाई जो डेली बेसिस के ऊपर जो हमारा कचरा निकलता है घरों से, इंडस्ट्रीज से, उसको हम कैसे मैनेज करें, क्योंकि ये भी बहुत बड़ी समस्या है। इससे काफ़ी पोल्यूशन होता है, एयर पोल्यूशन होता है, वाटर पोल्यूशन, सॉइल पोल्यूशन, तीनों इससे होते हैं। तो इसको मैनेज करना भी एक काफ़ी डिफ़िकल्ट टास्क है। तो इसको देखते हैं कैसे वो मैनेज करते हैं। In our daily activities we generate a lot of materials that are thrown away. बहुत सारे मटेरियल होते हैं जो हम बाहर फेंक देते हैं। What are some of these waste material? तो आपको देखना है कि वेस्ट मटेरियल में क्या क्या होता है। What happens after we throw them away, और होता क्या है कि जब हम, हम उसको बाहर फेंक देते हैं उसके बाद उसका क्या करते हैं। Let us perform an activity to find the answer of these questions. तो एक एक्टिविटी इन्होंने की हुई है, देखिए थोड़ा जल्दी करते हैं इसको। Collect waste material from your home. This could include all waste generated during day like kitchen waste, waste paper हो गया, एम्प्टी मेडिसिन बोटल्स होगी, bubbles packs, old and torn clothes and broken footwear. तो ये सब वेस्ट हैं। क्या करना आपको, अपने जो घर का वेस्ट है उसको इकट्ठा करना है। उस वेस्ट के अंदर सब कुछ आएगा। किचन का वेस्ट भी आ गया उसके अंदर, उसके अंदर प्याज के, सब्जियों के और सभी के छिलके वगैरह आ जाते हैं, चाय पत्ती वगैरह, मिल्क के पैकेट वगैरह, एम्प्टी कार्टन्स जो होते हैं, उसके बाद वेस्ट जो पेपर है, उसके बाद मेडिसिन्स हैं उसके वेस्ट हो गए। मतलब हर एक तरह का वेस्ट आपने इकट्ठा कर लिया है। Bury this material in a pit in the school. तो स्कूल के अंदर आपने एक गड्ढा खोदा और उसके अंदर उसको दबा दिया। There is no space available, you can collect the material in old bucket, flower pot और cover with at least 15 centimetre of soil. तो क्या होता है कि अगर, ये अगर आपके पास स्पेस नहीं है तो इस मटेरियल को एक पुरानी बाल्टी या फ्लावर पॉट के अंदर इकट्ठा कीजिए और इसको 15 सेंटीमीटर सॉइल उसके अंदर डालिए और उसको ढक दीजिए। Keep this material moist and observe at 15 days. तो इसको थोड़ा सा मॉइस्ट रखना है, मतलब थोड़े बीच बीच में पानी डालना है उसके ऊपर और 15 दिन के बाद देखना है। अभी क्वेश्चन पूछ रहा है कि what are the materials that remain unchanged over the time period. तो कौन से मटेरियल रहेंगे कि भाई जो भी जो प्लास्टिक मटेरियल रहेगा जो डिग्रेड नहीं हो सकता है वो बिल्कुल वैसा का वैसा रहेगा। What are the materials which change their forms and structure over time. तो ऐसे मटेरियल जो कि डिग्रेड कर सकते हैं, जैसे कि सब्जी, फल हो गए, इनके पत्ते हो गए, जैसे कि पेपर हो गया, ये सब डिग्रेड हो सकते हैं। Of these material that are changed which one changes faster. और जो मटेरियल चेंज हुए हैं तो उनमें से कौन सा ज़्यादा चेंज हुआ है, मतलब जो थोड़ा थोड़ा गलना स्टार्ट हो गया वो कौन ज़्यादा गला है, तो ये हमें देखना है। तो नॉर्मल एक्टिविटी आप नॉर्मल देखते हैं या अपने आसपास We have seen in the chapter first on life process that the food we eat is digested by various enzymes in our body. तो हमने पहले चैप्टर में देखा था डाइजेशन में कि भाई जो हम फूड खा रहे हैं उसको छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक किया जाता है, सिंपल फॉर्म में ब्रेक किया जाता है, बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं उसमें। Have you ever wondered why the same enzyme does not break down everything we eat? क्या आपने कभी ऐसा सोचा कि भाई वही एंजाइम, एक ही एंजाइम सभी जो हमको सभी जो चीज़ें खा रहे हैं उसको ब्रेक क्यों नहीं कर सकता? Enzymes are specific in action, तो इसका आंसर है कि वो स्पेसिफिक होते हैं, बहुत ही स्पेशल होते हैं। Specific enzymes are needed for break down a particular substance. हर एक सब्सटेंस को तोड़ने के लिए एक अलग से एंजाइम चाहिए। जैसे कि जो अगर फैट को तोड़ना है तो उसके लिए अपने को अलग चाहिए, लाइपेज चाहिए, प्रोटीन को तोड़ना है उसको प्रोटीएज चाहिए, न्यूक्लिक एसिड को तोड़ना है न्यूक्लिएज चाहिए। तो ये सब अलग एंजाइम्स होते हैं। अलग एंजाइम्स का काम करने का तरीका, उसका वे ऑफ एक्शन, उसका ऑप्टिमम कंडीशन, उसका स्पेसिफिक एक्शन होता है। हर एक एंजाइम का अलग अलग होता है। That is why we will not get any energy if we try to eat coal. तो हम यदि कोल खाएंगे तो उससे हमें एनर्जी नहीं मिलेगी। एनर्जी क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि उसको ब्रेक करने का एंजाइम हमारे अंदर नहीं है, ब्रेक नहीं होगा तो उससे एनर्जी नहीं मिलेगी। एनर्जी मतलब एटीपी उससे नहीं बनेगा। Benefits of this, many human made material like plastic will not be broken down by the action of bacteria. तो अभी यही यही समझाने की कोशिश कर रहा है कि ऐसे ही जो बैक्टीरिया होते हैं या अलग अलग एंजाइम है जो इनको तोड़ते हैं, तो बहुत सारे ऐसा मटेरियल ह्यूमन बीइंग प्रोड्यूस करते हैं जो उसको नहीं खाते, वो खाना हम कह सकते हैं नहीं, मतलब तोड़ सकते नहीं, मतलब डिकम्पोज कर सकते उसको। जैसे कि प्लास्टिक हो गया, मेनली ब्रेक कौन करता है तो बैक्टीरिया होते हैं और बहुत सारे सेप्रोफाइट्स होते हैं, फंजाई होती हैं जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर को डिग्रेड करने का काम करते हैं, उसको डिकम्पोजर्स कहते हैं। These materials will be acted upon by physical process like heat, pressure, but under the ambient condition found in our environment, these persist for a long time. तो क्या होता है, इसको डिग्रेड करने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, लेकिन जैसा हमारे Environment में माहौल है उस माहौल में ये काफ़ी लंबे समय तक टिक जाते हैं। काफ़ी लंबा समय मतलब पंद्रह साल, दस साल से ऊपर। अगर हम पॉलीथीन डालते हैं तो वो करीब करीब पहले वाली जो पॉलीथीन थी उसके अंदर ज़्यादा टाइम लगता था, आजकल की थोड़ी मिक्स आ चुकी है जिसके अंदर बायोडिग्रेडेबल मटेरियल भी यूज किया जा रहा है, वो थोड़ा जल्दी हो सकता है डिग्रेड, लेकिन जो पहले जो पॉलीथीन आती थी वो आपको दस साल बाद भी वैसे की वैसी मिलती थी, थोड़ा सा उसमें वो वीक होना स्टार्ट होती थी। Substances that are broken down by biological process are said to be biodegradable. देखिए ये डेफिनेशन आई है कि बायोडिग्रेडेबल है क्या है कि भाई ऐसे सब्सटेंस जो कि बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा डिग्रेड कर सके, बायोलॉजिकल प्रोसेस है।
बायोलॉजिकल प्रोसेस हैं क्या अब? तो भाई इसको डिकम्पोज कर सकें, उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ सकें, बहुत सारे एंजाइम्स के द्वारा, बहुत सारे बैक्टीरिया फंजाई के द्वारा हम उसको डिकम्पोजर्स कहते हैं। तो ऐसे सब्सटेंस जो कि डिकम्पोजर्स के द्वारा डिकम्पोज किए जा सकते हैं उसको हम बायोडिग्रेड बायोडिग्रेडेबल बोल देंगे। How many of the substances you were buried were biodegradable. तो जो एक्टिविटी की थी हमने उसमें देखा होगा कि भी कुछ एक सब्सटेंसेस तो बायोडिग्रेडेबल थे। Substances that are not broken down in this manner are said to be non biodegradable. ऐसे सब्सटेंस जो कि नहीं ब्रेक हो सकते उसको हमने नॉन बायोडिग्रेडेबल कहा। देखिए नाम से लग रहा है नॉन बायोडिग्रेडेबल, बायो मतलब लिविंग, जो किसी लिविंग चीज़ के द्वारा डिग्रेड नहीं किए जा सकते हैं। These substances may be inert and simple simply persist in the environment for long time और may harm the various number of ecosystem. तो ये क्या करता है, ये Environment के अंदर काफ़ी लंबे समय तक रहता है और हमारे इकोसिस्टम को हार्म करता है, हमारे Environment को हार्म करता है, पोल्यूट करता है। आगे देखिए एक्टिविटी को थोड़ा सा जल्दी पढ़ते हैं। Use the library और the internet to find out more about biodegradable and non biodegradable. आप नेट पर आराम से सर्च कर सकते हैं, आपको काफ़ी कुछ मटेरियल मिल जाएगा। How long are various non biodegradable substance expected to last in the environment. ये आपको लिस्ट मिल जाएगी कि कौन सा नॉन बायोडिग्रेडेबल कितने टाइम में डिग्रेड हो सकता है। These days new types of plastics were are to be are said to be biodegradable are available. Find out more about such material and whether they do or do not harm the environment. तो बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस आ रहे हैं जो कि बायोडिग्रेडेबल हैं, प्लास्टिक टाइप होता है वो। Visit any town or city and we are sure to find heaps of garbage all over the place. तो हम यदि कोई बड़े शहर के अंदर एंटर होते हैं तो आप जैसे दिल्ली वगैरह में गए होंगे तो आपने दिल्ली हो गया, गुड़गांव हो गया, नोएडा साइड, तो शहर के अंदर घुसने से पहले ही थोड़ी स्मेल आने लग जाती है, आसपास कूड़े का ढेर दिखने लग जाता है। ढेर का मैं छोटा मोटा ढेर नहीं कह रहा हूँ, पहाड़ साइज कूड़े के पहाड़ बन जाते हैं, इतना इतना गार्बेज इकट्ठा रहता है। Visit any place of tourist interest and we are sure to find place littered with empty food wrappers. तो हम गांव में अगर घूमते हैं तो वही आसपास आप देखते होंगे, अ, हमारे तो यहाँ पर कुल्डियाँ डालते हैं तो उसमें भी प्लास्टिक भी डालते हैं, तो प्लास्टिक को अलग से डालना चाहिए, वहाँ पर नहीं डालना चाहिए। खेत के अंदर भी प्लास्टिक नहीं डालना चाहिए। In the earlier classes we have talked about this problem of dealing with the garbage that we generate. तो हमने पिछले वाले में देखा था कि हम कैसे पॉल्यूशन करते हैं, कैसे हम डिग्रेड करते हैं। Let us now look at the problem in a bit more deeply. तो हमको थोड़ा डीप में देखते हैं कि भी कैसे हम कर सकते हैं। एक्टिविटीज़ ज़्यादा हैं तो आपने एक्टिविटीज़ में कुछ नहीं करता, ये कुछ क्वेश्चंस पूछता है, आपको उसका आंसर देने होते हैं। जैसे कि कोई प्लेस है बाहर जहाँ पर आप कूड़ा करकट डालते हैं, पंचायत भवन है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, जो कि इस वेस्ट को ठीक करने का काम करता है। तो ये थोड़ा शहरों में ज़्यादा होता है कि भाई एक एक जगह कूड़ा डालना है डस्टबिन में, वहाँ से कोई और लेके जाएगा, वहाँ से गाड़ी कहीं और लेके जाएगी, वहाँ पर उसको डील करते हैं, उसको अलग वेस्ट वेस्ट की कैटेगरीज बना देते हैं कि भाई इसके अंदर प्लास्टिक कौन सा। आजकल आप देखते होंगे कि भाई जो बैग ही कर दिए हैं, जैसे जो डस्टबिन है डस्टबिन को ही बांट दिया गया है, ग्रीन डस्टबिन है, रेड डस्टबिन है, येलो डस्टबिन है, तो इसके अंदर ही कह कर दिया गया है कि भाई इस कलर का है तो इसमें सिर्फ बायोडिग्रेडेबल डालिए, इस कलर का है तो इसमें ऐसा डालिए। Improvements in our lifestyle have resulted in greater amount of waste material generation. तो वेस्ट मटेरियल क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है। Changes in the attitude also have a role to play with more and more things we are we use disposable. तो हम ज़्यादातर डिस्पोजेबल चीज़ें यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि अगर नॉर्मल बात किया जाए तो पहले जो ट्रेन थी, ट्रेन ट्रेन वगैरह या ज़्यादातर केसेस के अंदर जो चाय मिलती थी वो कुल्हड़ की चाय होती थी जो कुम्हार बनाते हैं। आजकल आप देख सकते हैं कि जो प्लास्टिक के जो कप आते हैं उसमें चाय बनती है। एक और कप होता है पेपर कप, उसको भी आज यूज़ कर सकते हैं। तो डिस्पोजेबल चीज़ों को यूज़ करने से पहले यदि आप दिमाग में देखेंगे कि हमारे Environment को कितना हार्म कर रहे हैं, आगे वाला टाइम कैसे हम मैनेज कर पाएंगे इन चीज़ों को, तो उसको अगर यूज़ कम करें तो इस इन चीज़ों में थोड़ा कमी आ सकती है। Changes in packaging have result in much of our waste becoming non biodegradable. जो पैकेजिंग मटेरियल है, जो हम चीज़ें खरीदते हैं उसको पैकेज करने का मटेरियल भी प्लास्टिक है, तो उसको भी कम करना चाहिए ताकि वो नॉन बायोडिग्रेडेबल रहे। आप जैसे चिप्स काट खाते हैं, क्रैकर्स खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, बिस, बिस्किट खाते हैं, तो उसका ज़्यादातर प्लास्टिक मटेरियल होता है, तो वो भी नहीं होना चाहिए। प्लास्टिक क्यों है? क्योंकि वो सस्ता है थोड़ा। अगर हम उसकी पेपर की पैकिंग करेंगे तो वो आसानी से डिग्रेड हो सकती है, तो वो भी एक ऑप्शन है। What do you think will be impact of these in our environment? तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा देखते हैं। I think ये ख़त्म ही हो चुका है, क्वेश्चंस आ चुके हैं और ये ये एक बार देख लेते हैं। Think over disposable cups in train. देखिए ट्रेन के अंदर डिस्पोजेबल कप यूज करते हैं। If you ask your parents they will probably remember a time when the tea in the trains was served in plastic glasses which had to be returned to the vendor. तो प्लास्टिक के ग्लास के अंदर चाय दी जाती थी जो कि वापस करना पड़ता था अगर हम ट्रेन की बात करें। The introduction of disposable cups was hailed as a step forward for reasoning of reasons of hygiene. तो इसको हम क्यों लेके आए थे डिस्पोजेबल को? ताकि भाई थोड़ी साफ सफाई रह सके, ताकि जो ये वापस करने की जो झंझट है उससे बच सके।
No one at the time perhaps thought about the impact caused by disposable of millions of these cup on daily basis. तो आपको पता है कितने लोग ट्रैवल करते हैं, कितने लोग चाय पीते हैं बस ये ट्रेन्स में, तो मिलियंस ऑफ लाखों कप डेली के अगर हम फेंकते हैं तो कितना वेस्ट बनता है, आप खुद सोचिए। Some time back kulhads that is disposable cups made of the clay, तो आपने कुल्हड़ देखा होगा या तो कि भाई कुल्हड़ कुम्हार के द्वारा बनाया जाता है, मिट्टी का कप होता है जो कि आराम से पी करके बाहर फेंका भी जाए तो मिट्टी में मिल जाएगा, थोड़े दिनों में टूट जाता है गिरते। Were suggested as an alternative, but a little thought showed that making these kulhads on a large scale would result in loss of the fertile topsoil. Okay, एक और प्रॉब्लम आएगी कि भाई कुल्हड़ कहाँ से बनता है, मिट्टी से बनता है, चिकनी मिट्टी होती है वो, तो जितनी मिलियंस ऑफ कुल्हड़ अगर डेली चाहिए तो कितनी मिट्टी लगेगी, और मिट्टी कहाँ से आएगी, तो भाई जो मिट्टी तो ऊपर से ही ले जाएगी सतह से, जो टॉप सॉइल होती है वो हम यूज़ करेंगे तो वो भी सॉइल के लिए अच्छी बात नहीं है, फर्टाइल सॉइल निकल जाएगी। नाउ डिस्पोजेबल पेपर कप्स, तो इसीलिए क्या हो रहा है आजकल पेपर कप का यूज हो रहा है, पेपर से बने हुए cup. What do you think are the advantage of disposable paper cup over the disposable plastic cup? तो पेपर कप क्या है अभी, पेपर कप आसानी से डिग्रेड कर देंगे, अगर बाहर भी गिर गया, धूप धूप गिरेगी, पानी गिरेगा, थोड़ा गल जाएगा, गीला होकर के मिट्टी के कॉन्टैक्ट में आएगा, वहाँ पर बैक्टीरिया फंजाई उसको थोड़ा सा डिग्रेड करना स्टार्ट कर देंगे, जल्दी से वो डिग्रेड हो जाएगा, वेस्ट नहीं बनेगा। प्लास्टिक का क्या है, प्लास्टिक का डाल दिया तो आपने बहुत सालों तक वो वहाँ रहता है और अलग-अलग इकोसिस्टम को अफेक्ट करता है। तो ये Environment को हमें सीरियस लेना चाहिए, छोटी बातें नहीं है, ये सिर्फ पढ़ाने के लिए नहीं हो सकते ना। अगर हम इसको अपनी डेली लाइफ के अंदर भी अगर इम्प्लीमेंट करेंगे तो हम आगे जा कर के काफ़ी बड़ा चेंज लेकर आ सकते हैं। आपकी एज से ही आप सोचना शुरू करेंगे तो आपका अगर इसमें इंटरेस्ट हो गया तो आप ही कुछ ना कुछ सॉल्यूशन दे सकते हैं हमारी सोसाइटी को। तो अब ये चैप्टर I think complete हो चुका है। अब इसके एनसीईआरटी के नोट्स I think मैं प्रोवाइड करवाऊंगा और साथ में इसके जो क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज के भी और जो चैप्टर के बीच में वो भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो इसके बाद ये I think इसके बाद आपका एक और चैप्टर बचा हुआ है लास्ट बायो का।